हम अपने कपड़ों को धोने के बाद उन्हें बाहर सूखने के लिए लटका देते हैं। क्या आपने कभी लंबे समय तक पानी का एक गिलास बाहर छोड़ा है? हम देखते हैं कि पानी की मात्रा कुछ समय बाद कम हो जाती है। हम यह भी देखते हैं कि कुछ समय बाद हमारे कपड़े जो बाहर लटकाए गए हैं, वह सूख गए हैं। ये कपड़े कैसे सूख जाते हैं? गिलास में पानी का स्तर कम क्यों हो जाता है? हमने पढ़ा है कि एक द्रव क्वथनांक पर गैस में बदल जाता है। प्रत्येक मामले में कपड़े बाहर लटकाना या गिलास में पानी बाहर छोड़ना, पानी अपने क्वथनांक तक गर्म नहीं किया गया था। लेकिन हम यह भी जानते हैं कि पानी दोनों मामलों में अपनी वाष्प अवस्था में बदल जाता है। इसका कारण वाष्पीकरण नामक एक प्रक्रिया है। क्वथनांक से नीचे किसी भी तापमान पर द्रव के वाष्प में परिवर्तन की घटना को वाष्पीकरण कहा जाता है। वाष्पीकरण कई द्रवों में देखा जाता है। लेकिन वाष्पीकरण होता कैसे है? हम जानते हैं कि पदार्थ के कण हमेशा गतिशील रहते हैं और कभी भी रुकते नहीं हैं। द्रव पदार्थ के मामले में सतह पर कणों का एक छोटा सा अंश अधिक गतिज ऊर्जा होने के कारण अन्य कणों के आकर्षण बल से मुक्त हो जाता है और हवा में चला जाता है। यही वाष्पीकरण है। क्या आप निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं? वाष्पीकरण क्या है और वाष्पीकरण कैसे होता है? दो मिनट का समय लें और यह अपनी कॉपी में लिख लें।